आज के समय में कोई भी किसी की kadar नहीं करता, चाहे वो छोटा हो, चाहे बड़ा हो, चाहे खुद के ही पेरेंट्स हो। वही सोचते हैं कि हम अपनी जगह सही हैं और हम जो भी करेंगे वो सही करेंगे क्योंकि हमें समझ है। पर आपको बड़ों की kadar करनी चाहिए, उनकी पूरी रिस्पेक्ट करनी चाहिए, क्योंकि आपके पेरेंट्स ने आपको किस तरीके से पढ़ाया लिखाया होता है, आपकी हर ज़रूरतों को पूरी की करते हैं, चाहे वो किस भी हाल में वो पूरी करें, वो आपकी हर एक डिमांड को पूरी करते हैं। और यही सोचते हैं कि हम अपने बच्चों को अच्छा जीवन दें, अच्छी एजुकेशन दें, ताकि वो अपनी लाइफ में आगे बढ़ सकें और सक्सेसफुल हो सकें। और बच्चे उनके इस बलिदान को, इस उनकी परीक्षा को नहीं मानते, बल्कि वो सोचते हैं कि ये सबके माँ बाप करते हैं, हमारे माँ बाप ने हमारे लिए कुछ अलग नहीं किया, और वो अपने माँ बाप की kadar नहीं करते। और माँ बाप बाद में मायूस होकर ये सोचते हैं कि हमने अपने बच्चों के लिए क्या कुछ नहीं किया और आज हमारे बच्चे हमें हमारी kadar नहीं कर रहे, हमें पूछ नहीं रहे, हमारे साथ वक्त नहीं बिता रहे। आप सोचो कि आपके माँ बाप के दिल में क्या बीतती होगी जब आप उनकी kadar नहीं करते, आप उनकी रिस्पेक्ट नहीं करते, और आप सिर्फ ये सोचते हैं कि उन्होंने सिर्फ अपनी एक ड्यूटी पूरी की है, हमें पढ़ाया है, लिखाया है और हमें आज यहाँ तक पहुँचाया है, जो हर एक पेरेंट्स अपने बच्चों के लिए करते हैं। हमारे लिए क्या उन्होंने अलग किया। सबके माँ बाप एक जैसा ही करते हैं, कोई अलग नहीं करता, बल्कि आपकी सोच है कि आप अपने पेरेंट्स की कितनी kadar करते हैं, आप उनकी कितनी रिस्पेक्ट करते हैं, आप उनको कितना समझते हैं, आप उनके साथ कितना वक्त बिताते हैं। क्योंकि माँ बाप ही होते हैं जो अपने बच्चों के बारे में सोचते हैं और कोई नहीं होता जो आपके बारे में सोचेगा, आपके फ्यूचर के बारे में सोचेगा। आपके पेरेंट्स को ही फिक्र होती है कि हमारे बच्चे ज़िंदगी में पढ़ लिख जाएं और आगे बढ़ें।
और बच्चे इस बात को भूल जाते हैं कि हमारे पेरेंट्स ने हमारे लिए कितना सेक्रीफाइस किया और हम तभी ही यहाँ तक पहुँचे हैं। वो ये सोच लेते हैं कि हमसे बराबर का होना चाहिए, वो छोटा हो तो हम उसकी कदर नहीं करेंगे, वो गरीब है हम उसकी कदर नहीं करेंगे। सबकी कदर करनी चाहिए, चाहे वो गरीब हो चाहे वो अमीर हो, है तो ईश्वर का ही बंदा। अगर आप अपने मन में ऐसे विचार रखते हो कि वो छोटा है, वो गरीब है, मुझे उसकी कदर नहीं करनी चाहिए, चाहे वो उम्र में आपसे बड़ा हो, आप उसकी कदर नहीं करते। आप गलत कर रहे हो, आपकी सोच गलत है। आपको अच्छे संस्कार तो माँ बाप ने दिए हैं, पर आप उन संस्कारों पर चल नहीं रहे हैं, उन पर अमल नहीं कर रहे हैं, बल्कि आप अपने पर ही इतना आपको गुमान है कि आप दूसरों की रिस्पेक्ट, दूसरों की आदर और दूसरों की कदर नहीं कर रहे हैं। आपको उस वक्त जब किसी की ज़रूरत पड़ती है और आप जब उसके साथ बुरा व्यवहार करते हैं, जब आप उसकी कदर नहीं करते हैं, जब आपको उसकी ज़रूरत पड़ती है तो वो भी आपके काम नहीं आता, क्योंकि उसके मन में ये होता है कि आपने तो उसकी कदर नहीं की, अब आपको जब उससे कोई काम है तो आप, आप उसकी मिन्नतें कर रहे हैं, उसको आप कह रहे हैं कि हमारी मदद करें, हमें आपकी ज़रूरत है, वो आपकी मदद नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि आपने उसके साथ मिसबिहेव किया है, आपने उसकी कदर नहीं की। कदर करो, अपने से बड़ों की भी कदर करो और अपने से छोटों की भी कदर करो, क्योंकि आप जब दूसरों की कदर करोगे तो वो आपकी कदर करेगा। जब आप उसके साथ अच्छा व्यवहार करोगे, अच्छा बिहेव करोगे, तो वो भी आपके साथ अच्छा बिहेव करेगा। अगर आप दूसरों की कदर नहीं करोगे तो वो आपकी कदर नहीं करेगा। आपको उस वक्त बाद में एहसास होता है कि आप अगर उसके साथ अच्छा व्यवहार करते, उसकी कदर करते, तो आज वो आपके साथ खड़ा होता, आपके मुश्किल समय में आपके साथ होता। आपने उसकी कदर नहीं की, आप बस यही कहा जो मैं हूँ मैं सही हूँ, मैं जो भी कर रहा हूँ मैं सही कर रहा हूँ, मुझे किसी की ज़रूरत नहीं है। जब आपको उसकी ज़रूरत पड़ी तो वो आपके काम नहीं आया, बल्कि उसने ये कहा कि तुमने मेरी रिस्पेक्ट नहीं की, मेरी कदर नहीं की, मैं अब तुम्हारी मदद नहीं करूँगा। आप फिर बाद में realise करते हैं कि हाँ, यहाँ पर मेरी गलती थी, मुझे इस तरीके के साथ बिहेव नहीं करना चाहिए था, बल्कि उसकी कदर करनी चाहिए थी, उनकी रिस्पेक्ट करनी चाहिए थी, उनके साथ बुरा नहीं बोलना चाहिए था।
माँ बाप की कदर उस वक्त होती है जब वो चले जाते हैं। उस वक्त अब बच्चों को माँ बाप की ज़रूरत होती है। जब उनके माँ बाप इस दुनिया से चले जाते हैं, तब बच्चे अपने माँ बाप की कदर करते हैं और सोचते हैं कि जब वो थे, हमने तब उनकी कदर नहीं की, उनके साथ कुछ समय बिताया नहीं, उनकी रिस्पेक्ट नहीं की, उनके साथ दो वक्त बैठे नहीं, ना उनके साथ हम अच्छे से कोई अपने दिल की बात की, ना उनके दिल की बात सुनी। अब वो नहीं है, जब हम उनकी ज़रूरत है, हम हम क्या करें? माँ बाप की कदर करें, क्योंकि माँ बाप हर वक्त ज़रूरतमंद होते हैं, आपके साथ होते हैं, आपको अपने माँ बाप की हर वक्त ज़रूरत होती है, क्योंकि वही ही होते हैं जो आपकी हर एक बात को समझ सकते हैं और आपका हर वक्त साथ देंगे, चाहे आप किसी मुश्किल में हो, चाहे आप किसी भी तरीके की खुशी मना रहे हो, वो आपके साथ होंगे। गम में भी आपके साथ होंगे और आपकी खुशी में भी आपके साथ होंगे, क्योंकि उन्हें खुशी होगी कि हमारे बच्चे हम अपने जीवन में आगे बढ़ चुके हैं। जब वो नहीं होंगे तो आप फिर उदास होंगे, दुखी होंगे कि हमने जीते जी अपने माँ बाप की कदर नहीं की, अब जब चले गए हैं तो हम अब हम उनकी कदर कर रहे हैं। अब हमें realise हो रहा है कि आज हमारे माँ बाप हमारे साथ होते तो हमारा जीवन कितना अच्छा होता और हम, हमें कोई मुश्किल आती तो हम अपने माँ बाप से उस मुश्किल का हल लेकर, हल हल मांगते तो वो हमारे माँ बाप हमारी सहायता करते। पेरेंट्स ही हैं जो अपने बच्चों का दुख दर्द में साथ देते हैं और कोई नहीं। पर बच्चे इस बात को नहीं समझते, बल्कि वो समझते हैं कि हमारे माँ बाप को इस बात की कोई नॉलेज नहीं है, कुछ पता नहीं है कि क्या हमें करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। बल्कि बच्चे ये भूल जाते हैं कि हमारे से ज़्यादा हमारे पेरेंट्स को एक्सपीरियंस है कि लाइफ में कोई भी प्रॉब्लम आए तो उसे कैसे सॉर्ट आउट किया जा सकता है। अगर आप अपने पेरेंट्स की कदर नहीं करोगे तो आप अपने जीवन में कभी आगे नहीं बढ़ोगे। अगर आप जीवन में आगे बढ़ना चाहते हैं, कामयाब होना चाहते हैं, तो आप अपने पेरेंट्स की दिल से कदर करें, उनकी रिस्पेक्ट करें और उनके साथ वक्त बिताएं, उनके साथ अपने दिल की बात शेयर करें। उनको भी अच्छा लगेगा कि हाँ, हमारे बच्चे हमारी फ़िक्र करते हैं, हमारी कदर करते हैं, हमारा ख्याल रखते हैं। अगर आप ईश्वर के आगे प्रार्थना करेंगे कि हे ईश्वर, मुझे मुश्किल है, आप मेरी सहायता करो, इस मुश्किल का कोई ना कोई हल निकालो, तो ईश्वर उन्हीं लोगों की सहायता करता है जो हर किसी की कदर करते हैं, हर किसी के साथ प्यार से पेश आते हैं, हर किसी की रिस्पेक्ट करते हैं और अपने माँ बाप की भी कदर करते हैं, उनके साथ वक्त बिताते हैं, उन, उनको उनको हर एक एक चीज़ ला के देते हैं, उनकी ज़रूरतों को पूरी करते हैं। माँ और ईश्वर भी तभी उनका साथ देता है जब आप अपने पेरेंट्स की kadar करोगे, उनकी रिस्पेक्ट करोगे, तो आप ईश्वर की रिस्पेक्ट कर रहे हो, ईश्वर की kadar कर रहे हो, क्योंकि माँ बाप से पहले ईश्वर है और ईश्वर से के बाद माँ बाप ही हैं। और आप अगर माँ बाप की kadar नहीं करोगे तो मतलब आप ईश्वर की भी kadar नहीं कर रहे हैं, क्योंकि ईश्वर ही माँ बाप का रूप होते हैं जो हमारे लिए सब कुछ झेल लेते हैं, हमारे लिए कितने सेक्रीफाइसेस करते हैं। हम पर उन सेक्रीफाइसेस को नहीं समझते, बल्कि ये समझते हैं कि हमारे माँ बाप ने जो किया वो सबके ही पेरेंट्स कर रहे हैं, कोई अलग नहीं कर रहे। बल्कि आपको उनकी kadar करनी चाहिए। आपको ये नहीं है कि आप अगर आज आपके माँ बाप ने आपको पढ़ा लिया, लिखा दिया, आप अच्छी जॉब कर रहे हैं या आप अच्छा बिजनेस कर रहे हैं तो आप अपनी बदौलत कर रहे हैं। ठीक है, आप कर रहे हैं, आप अपनी बदौलत कर रहे हैं, पर आपके माँ बाप की दुआएं हैं, आपके माँ बाप के आशीर्वाद हैं और तभी ही आप आगे बढ़ रहे हैं, क्योंकि आपके माँ बाप को ही खुशी होगी कि आप अपनी ज़िंदगी में सफल हों, और किसी को क्या खुशी होगी। जब आप अपनी माँ बाप की kadar करोगे तो आप अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ोगे और आप कामयाब हो जाओगे और ईश्वर भी आपका साथ देगा। और जब आप ईश्वर की भी kadar करोगे तो आप हर मुश्किल घड़ी में आपके ईश्वर आपके साथ होंगे और आप हर मुश्किल से मुश्किल रास्ता पार करोगे। हर किसी की kadar करो, चाहे वो गरीब हो, चाहे वो अमीर हो, चाहे वो छोटा हो, चाहे वो बड़ा हो। ये मत सोचो कि मेरे पास आज सब कुछ है तो मैं क्यों किसी की kadar करूं। आपको क्या पता कब आपको किसकी ज़रूरत पड़ जाए। अगर आपको किस आपको किसी की ज़रूरत पड़े तो वो इसकी आपने kadar ना की हो तो वो आपकी मदद नहीं करेगा, क्योंकि वो समझता है कि आपने उसके साथ मिसबिहेव किया है, आपने उसकी kadar नहीं की, तो आपकी मदद क्यों करे। आप ज़िंदगी में हर किसी की मदद करें, हर किसी की kadar करें, ताकि वो भी आपकी kadar करे और आपके हर मुश्किल समय में आपका साथ दे। अपने माँ बाप की भी kadar करें, उनको दिल से रिस्पेक्ट दें, के साथ वक्त बिताएं, उनसे अच्छे से बोलें, अच्छा बिहेव करें, ताकि वो भी खुश हों कि हाँ, हमारे बच्चे हमारी kadar करते हैं, हमारी फ़िक्र करते हैं और हमसे प्यार करते हैं। अगर आप इस तरीके से अपने माँ बाप को kadar कद, kadar करोगे, उनकी रिस्पेक्ट करोगे, तो आप अपने जीवन में आगे बढ़ोगे और कामयाब होगे। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.